प्रिया और प्रिया और गुच्छाट सबसे को प्यार बने नमस्कार तो आज है महाशिवरात्री और आप सभी को महाशिवरात्री की देख साहिव कमना है तो यह सुबा-सुबा जल्दी उठके रेडी हो गए कि कोई भी फेस्टिवाल होता है तो जल्दी जल्दी उठके रेडी होने में बहुत ही अच्छा लगता है जल्दी उठके जब आप कोई भी फुझा करते हैं तो आप में भी पुझा करते हो और गर में भी पॉसिटिविटी आती है तो इसलिए कोई भी फेस्टिवाल होता है जल्ड़ जल्द उठके रेडी होना किस की सबसंदी वह चरू बताना तो चलिए अभी जब रेडी तो होका है तो फी नीचे पुझा करते हैं उसके पाद हमें मंदिर जाना तो तो हाथ हम बहुत आप कि सब्सक्राइब करेंगे तो चलिए अभी पील्हाल तो पुझा करेंग कि जो अच्छे से मैंने कलर करके बहुत ही प्यारा सा सीवलिंग बनाया था हम जो मुझे टाइम है तो मैं आपके साथ वह पूरा प्रॉसेस बताऊंगे कि मैंने कियी सीवलिंग कैसे से बना था है बहुत ही प्यारा बना था तो मैं जब भी हर सुम बार अच्छे से पुजा करती हूं तो बहुत ही अच्छा लगता है तो चलिए भी मंदिर जाते हैं वहाँ जाके आपसे मिलते हैं तो अभी हमारे जो गर के नजदिक जो जो मंदिर थे वहां हम दर्शन के लिए गए तो यह बहुत ही प्यारा सा टेम्पल था जो मुझे बहुत ही अच्छा लगा जो बहुत ही प्यारी जगह थी तो वहां भी हम दर्शन के लिए गए थे और अभी हम एक दूसरी जगह जाना सोच रहे तो वहां भी आपको लेके चलूंगी तब यह जो दूसरा टेम्पल है वो दुआरण में है और जो आप देख सकते हैं वो समंदर का पानी है और फिर हमें बुख लगी ती तो हम चले गए खाने के लिए तो यहां हम नड़ियात पहुच गए थे तो वहां भी शुरात्री के दिन ऐसे प्यारा सा कारियेकरम होता यहां रेली निकलती है सिव जी की तो चलिए आप देखिए तो अभी रात को हम संत्रा मंदिर थे तो महादर्शन के लिए गए थे और बहुत ही अच्छी तरी के से वे उस मंदिर को डेकोरेट किया था बहुत ही अच्छा लगा तो चलिए अभी रात के बच गए है साड़ा गयर है तो अभी घर के लिए निकल गए है तो आपको यह छोटा सा प्यारा सा व्लोग कैसे लगा वह कॉमेंट करके जरूर बताना बहुत सारे लोग ऐसे जो वीडियो तो देखते हैं अपर कॉमेंट नहीं करते कर लीजिए और मिलते हैं और भी इंट्रेस्टिंग व्लोग के साथ तब तक के लिए रादे रादे कर दो